हमने हमेशा ही यह सुना है कि एक माँ के लिए उसकी औलाद से बढ़कर और कुछ नहीं है। उसके ख्याल में हमेशा ही अपनी औलाद का चेहरा घूमता ही रहता है। लेकिन अमेरिका के फ्लोरिडा शहर में इस कथन को एक माँ ने गलत साबित कर दिया है। रात को अपने बच्चों के साथ घर लौटी माँ ने इतनी लापरवाही दिखाई कि अपने 2 बच्चों को कार में ही छोड़ गई। वो बच्चे उस समय सो रहे थे। लड़के की उम्र 4 साल तो बच्ची की 2 साल थी। बाहर भयंकर गर्मी पड़ रही थी। माँ-बाप को याद ही नहीं रहा कि बच्चे गाड़ी में सो रहे हैं। 4 साल का लड़का तो जैसे तैसे गाड़ी से उतर गया, लेकिन 2 साल की मासूम बाहर नहीं आ पाई। जब अगले दिन मां की आंख खुली तो 15 घंटे बीत चुके थे। उसने दौड़कर जाकर देखा तो मंजर उसकी गाड़ी में देखा उसके होश उड़ा दिए। उसकी 2 साल की मासूम बेटी की कार में ही तड़प तड़प कर मौत हो गई। एक रिपोर्ट के मुताबिक जब माता-पिता को याद आया कि उनके बच्चे कार में ही हैं तो वे घटनास्थल पर पहुंचे। बच्ची को सीपीआर दिया गया, लेकिन तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। बता दें कि यह घटना 16 मई दिन मंगलवार की है। Police ने 2 साल की बच्ची की कथित हत्या के जुर्म में माता-पिता कैथरीन एडम्स और क्रिस्टोफर मैकलिन को गिरफ्तार किया है। इस घटना से Police विभाग भी सत्ते में है। महिला ने अपने कबूलनामे में कहा, बच्चे कार की सीट पर सो रहे थे तो उन्होंने बच्चे को कार में छोड़ने का फैसला किया और अंदर चले गए और वो भी सो गए। जब उन्हें होश आया कि उनके बच्चे आधी रात से अगली दोपहर करीब तीन बजकर इकतालीस मिनट तक कार में ही हैं, तो वे कार की तरफ भागे, लेकिन तब तक बच्चे की मौत हो चुकी थी। बता दें कि Police ने जब दंपत्ति के घर की तलाशी ली तो उनके घर से मेथमफेटामाइन और मैरिजुआना पाया गया। Police के अनुसार कैथरीन एडम्स और क्रिस्टोफर मैकलिन दोनों ड्रग्स के आदी थे। दोनों घटना के वक्त भी ड्रग्स के नशे में थे और अत्याधिक नशे में होने के कारण वो सो गए और बच्चों को कार में ही भूल गए। जब उन्हें अगले दिन होश आया तो तब तक बहुत देर हो चुकी थी। Police अधिकारी ने कहा कि अगर वे ड्रग्स नहीं लेते तो शायद ये अनहोनी नहीं होती। इस घटना से ये सीख ले सकते हैं कि कभी भी अपने बच्चों के प्रति लापरवाही मत कीजिए। मासूम बच्चों को नहीं पता कि क्या सही हो रहा है और क्या गलत। फ्लोरिडा में हुई इस घटना को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, अपने विचार हमारे साथ जरूर शेयर करें।